जै, आज मैंने कुछ सोचा है, कभी-कभी ये काम भी करना चाहिए, आज मैंने एक बहुत बड़ा फैसला किया है, मैं बताओ तेरा बहुत बड़ा फैसला, तू बसंती से शादी करना चाहता है, अरे वा, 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 तू मेरा सचा यार है, एक यार ही यार की दिल की बात जान सकता है और वो यार ये भी जानता है कि इस साल में शादी का ये तेरा आठवाँ फैसला है ये फाइनल है यार फाइनल कि सुबह से दारू पी रहा ना यार पार्टनर मेरा एक काम कर दे क्या वो बसंती है न उसकी मौसी के पास जाकर मेरे रिष्टे के बाद कुछ इस धंग से कर के मौसी शगू लेकर आज़े अ Christmas करें लडखें वाले ही तो जाते है लड़की वालों के धार और फिर इस दुनिया में तेरे सिवा मेरा है कौन देख शादी तुने करनी तू जाके बाद काव जरा सोच, शादी के बाद एक घर होगा. घर तो तेरा होगा. एक बीवी होगी. तेरी होगी. साथ आठ बच्चे होंगे. तेरे होंगे. पर चाचा ताचा तो तुम ही बोलेंगे न? प्यार से तुम्हारे गोद में थेलेंगे, तुम्हारे कंदों पर जूला जूलेंगे, और तोथली जबान में बोलेंगे, ताटा, ताटा, हमको कहानिया सुनो. यानि शादी के बाद तेरे घर में मुझे आया की नौकरी मिलने वाली. समझा, तु मेरा दोस्त नहीं है. लानत ऐसी दोस्त. इसी लिए अकड़ रहा है न, कि मेरा ये काम तेरे बगार दूसरा कोई नहीं कर सकता. आज मेरी मा होती, तो मेरी कब की शादी हो चुकी होती. मेरे छोटे-छोटे बाल बच्चे होते. आज मेरा बाप होता, तो बैंट-बाजे के साथ मेरी शादी करके लाता. मेरे भाई-बहन होते, वो मौसी के पैर चुकर भी पसंती की शादी मुझसे करवा दे. लेकिन ये मत भूल जाए, जिसका कोई नहीं होता, उसका भगवान होता है. भगवान, तु बो दोस्त नहीं रहा. तू नहीं चाहता, मैं बुरे धंदे छोड़कर घर गरीश्ती बचा सकूँ. मैंने तुझे क्या समझा था जाए, लेकिन तू, तू क्या निकला है? साला नो टंकी, कड़ी-खड़ी ड्रामा करता है. क्याल, बदबद, बहुत हो गया है, मैं मौसी जा के बात कर लूँगा. सच!